आंसू क्यों निकल रहे हैं?
मैंने वो तस्वीरें देखी हैं जब बड़े बड़े नेता मिलने गए उस परिवार से, तो उस परिवार के बच्चों की शक्लें देख के मुझे गौ रक्षक गुंडे हैं।
गौरक्षक को गुंडे कर रहे हैं आप।
वो सरकारी अफसर हैं, सरकारी अफसर हैं।
गौ गौरक्षक हैं, लेकिन आप मानेंगे ना कि गौ, गौ का कत्ल होता है, चाहे केरला की तरफ बात कर ले कहीं,
तो मेघालय के तो प्रदेश अध्यक्ष ने खुद ही कह दिया कि हम गाय खाते हैं, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा। उससे मुझे क्यों नहीं मानते गाय को माता?
गौ को माता मानते हैं कि नहीं? तो गौ तस्करी रुकना चाहिए कि नहीं रुकना चाहिए?
मैं कह रहा हूं गौ तस्करी के जांच करवा लो। सबसे ज्यादा जो पांच बड़ी कंपनियां हैं जो बीफ एक्सपोर्ट करती है वो किस धर्म की है, तुम जांच करो।
किसकी है?
पांचों पंडित हैं।
अच्छा, गौ तस्करी में गौ को लेकर कितना दर्द है आपके अंदर?
मैं अरे दर्द दर्द हमें नासिर जुनैद के लिए भी है। जब तक प्रधानमंत्री चुप्पी नहीं तोड़ेंगे, कानून नहीं बनाएंगे, लीगल कोई एक्शन नहीं होगा, ऐसे गुंडाई होती रहेगी।
कैसे बंद
इखलाक पहलू का तबरेज और नासिर जुनैद मारे जाते रहेंगे। कल को अगर मैं गाय दिल्ली से कोई गाय खरीद के ले जाऊं और यूपी मुझे ले जाना है तो वैसे मुझे मुल्ला घोषित किए हुए हैं ये लोग, क्योंकि मैं हिंदू हूँ, संत हूँ, तो मुझे आज में लिंचिंग करते हैं।
नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पंडित बाल योगी vijay sharma मौजूद हैं। इनसे बातचीत करेंगे जिस तरीके से गौ तस्करी के मामले शक में नासिर जुनैद को जिस तरह से जला दिया जाता है, इनसे बातचीत करेंगे। तमाम लोग जो है समर्थन में Nasir के खड़े हुए हैं, कुछ लोग जो है महापंचायत भी कर रहे हैं जिन पे आरोप लगा उनके समर्थन में। कैसे देख रहे हैं तमाम मामले को महंत जी?
देखिए, ये सब घटनाएं समाज में होनी नहीं चाहिए। दिल दुखता है, कोई भी हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई।
आंसू क्यों निकल रहे हैं?
मैंने वो तस्वीरें देखी हैं जब बड़े बड़े नेता मिलने गए उस परिवार से, तो उस परिवार के बच्चों की शक्लें देख के मुझे रोना आ गया। बच्चों को पता ही नहीं है कि उनके परिवार के, उनके जो उनकी परवरिश करेगा वो पिता है ही नहीं। वो आस लगाए आज भी गेट के बाहर उनको देखते हैं।
नासिर जुनैद पे तो आरोप था गौ तस्करी का,
उस वक्त तो गाय नहीं मिली थी ना। और आरोप का क्या आप गुंडा बन जाएंगे, किसी के परिवार को छीन लेंगे, ये भी तो जायज़ नहीं है ना। समझिए समाज किस ओर जा रहा है, ये भी आप लोगों को समझना होगा। बहुत बड़ी चीज़ें हैं ये। समाज किस ओर जा रहा है बताइए आप। आप करें आंसू आ जा रहा। अभी कुछ दिन पहले के इंटरव्यू में वो बहन के लिए मेरे आंसू आ गए थे जिसको जला दिया गया था, तो जल के मर गए थे। ये घटना ऐसी नहीं है, इसको अंदाज नहीं किया जा सकता। मोनू मानेसर का क्लीन चिट दिए जाने से क्या मोनू मानेसर नहीं थे?
तो उनके उनके समर्थन में प्रोग्राम चल रहे हैं, उनके समर्थन में महापंचायतें हो रही हैं,
इतने हथियार, इतने हथियार, इतने लाइसेंसी हथियार, उसको क्यों, क्या करना चाह रहा है वो? सरकार किस लिए गौरक्षा का फिर अब योगी सरकार बजट लाना बंद कर दे, योगी गौरक्षा का नाम पे इन गुंडों को हाथ में सौंप दे, एक बिल बना दे कि मुसलमान गाय नहीं पालेगा। इस पर किसी के परिवार से आप उसके बच्चे को छीन ले रहे हो, वो शर्म नहीं आ रही है?
आरोप भी तो था।
मैं कह रहा हूं तो पुलिस जांच करेगी कि तुम जांच करोगे? तुम मार डालो किसी को माइक लेके।
अगर हम तुम्हें माइक पकड़ा दे तो मार दोगे हमको फिर। आरोप था ना, कल को अगर मैं गाय दिल्ली से कोई गाय खरीद के ले जाऊं और यूपी मुझे ले जाना है तो वैसे मुझे मुल्ला घोषित किए हुए हैं ये लोग, क्योंकि मैं हिंदू हूँ, संत हूँ, तो मुझे रात में लिंचिंग करते केस ही ना बनेगा फिर तो। क्या मजाक है ये? आप सोचो क्या मजाक है ये?
मतलब गाय के नाम पे मारना दर्दनीय है, लेकिन ये अपराध है।
अच्छा ये बताओ, पुलिस है, कानून है, जांच करती, अभी कितनी गाय बीमारी से मर गई, तब कहाँ थे ये लोग? अभी हरियाणा गौशाला में गाय नोच नोच के खाई जाई, तब कहाँ थे ये लोग? मतलब मजाक बना के रखे। आज भी है, आज भी उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री सदन में योगी जी से पूछते कि आपके मंत्री हर जगह टूर में गए थे, टोक्यो गए, इटली गए, मलेशिया, हर जगह गए, ये तो बता दीजिए कि वहां कहीं सांड दिखा क्या, हाईवे में गाय दिखी क्या?
जिनकी आप बात कर रहे हैं वो गौरक्षक हैं, गौरक्षक है वो।
क्या बेशर्म सरकारें बना बना के बैठे हैं हम लोग उत्तर प्रदेश में। मैं इलाहाबाद जाऊंगा और वहां वीडियो बनाऊंगा। rajasthan जाने की तैयारी में मेरी ये संडे और ये आज शुक्रवार है, संडे को हम निकलेंगे, rajasthan भी हम जाएंगे।
किसके किसके पक्ष में जाएंगे आप? जो जहां महापंचायतें चल रही हैं मोनू मानेसर के समर्थन में, उसमें
ढोंगियों के समर्थन में हम नहीं जानते, हम भगवत गीता पढ़े हैं, हम कर्मयोगी हैं, हमें सनातन पता है, सनातन धर्म क्लीन।
अरे तो मोनू मानेसर को तो क्लीन चिट मिल गया ना।
अरे वही तो मैं कह रहा हूं कि वोट बैंक की राजनीति में कब तक पिसेगा मुसलमान, कब तक कोर वोटर के चक्कर में पिसेगा मुसलमान? मुसलमान को सोचना पड़ेगा इस चीज को।
तो कांग्रेस की तो सरकार थी rajasthan में।
मैं क्या कह रहा हूं आपसे, आप इशारा समझ जाइए, किसकी भी सरकार हो, वोट बैंक के लिए कब तक पिसेगा मुसलमान? अब मुसलमानों को आज ये तय करना पड़ेगा। अच्छा ये बताइए, इतने बड़े बड़े एक्टर हैं, पैसे वाले हैं, सबको ही हैं, क्या उस बेटे अब उसकी परवरिश नहीं कर सकता कोई मुसलमान? दिल नहीं है मुसलमान के पास। पड़ोसी भूखा रहे तो आप खाना नहीं खा सकते, आप तो अपने कौम का ही आदमी भूखा है। मदद करो, मकान बनवाओ, उनके बच्चों का खर्च उठाओ। नहीं मुसलमान की ताकत है क्या?
नासिर जुनैद की बात कर रहे हैं आप, उनके घर की।
मैं नासिर जुनैद की बात कर रहा हूँ, बड़े बड़े लोग हैं ना, करे इसको याद कर लें, हम इसकी भी दुहाई दे देते हैं, इसको याद कर ले मुसलमान, इसके नवज में दे दे, उसकी परवरिश करे, उसके बच्चों की, उनके बच्चों को पढ़ाने की और उसको नौकरी, और सरकार, गवर्नमेंट, rajasthan सरकार मांग करते हैं सरकारी नौकरी उनके बच्चों को अभी से लिख दी जाए, उनके बच्चों को सरकारी नौकरी मिले, मकान बना हुआ मकान मिले, आजीवन मुफ्त सिलेंडर मिले, मुफ्त राशन मिले, और पाँच हजार रुपये पेंशन मिले, और एक करोड़ रुपए केंद्र सरकार दे, अब बीस लाख नहीं, एक करोड़ रुपए राज राज्य सरकार दे।
तो मोनू मानेसर को आप नासिर जुनैद के बच्चों की मांग कर रहे हैं कि आप सर, तो मोनू मानेसर को आप गौरक्षक मानते हैं कि नहीं मानते, ये बताएं आप।
अगर अस्सी लाख क्या गौ रक्षा भाई, मैं गाय पाला हूँ, मैं दूध लेता हूँ, छोड़ देता हूँ, छोड़ते नहीं है क्या ये लोग? सबको टाइट से एक कानूनी नियम बना दो। गाय जो पालेगा अपने घर में बांधेगा, खुला नहीं छोड़ सकता है, खेत दिया जाएगा, जमीनें बनती जा रही हैं।
तो गौरक्षक तो ध्यान देते हैं ना ये सब।
गौ रक्षक ध्यान नहीं देती, ये गुंडे हैं, हम इन्हें गुंडे मानते हैं।
गौरक्षक को गुंडे कर रहे हैं आप,
तुम्हें जिंदा जला दें तुम्हें क्या कहोगे हमको बताओ? तुम्हें अगर हम जिंदा जला दें गाय के नाम पे तो हमें क्या कहोगे?
अपराधी कहेंगे आपको, कातिल कहेंगे आपको।
सर का, का तो बस वही है हम। तो आप अपराधी का साइड क्यों ले रहे हो, गौरक्षक क्यों बना रहे हो? पहली चीज़। दूसरी महत्वपूर्ण बात, गाय भी एक माँ है, कोई माँ भी अपने बेटे को जलते हुए अपने सामने नहीं देखेगी।
बिल्कुल।
गाय भी एक माँ है।
तो जो उस माँ को कत्ल कर रहा है, जो गौ गौ गौ
देखिए मैं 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 पूरी तरह से निरपक्ष जांच करवा दीजिए आप, तो आपको समझ में आ जाएगा कि गाय का क्या हाल चल रहा है। गाय पे एक कानून बने, एक बजट दिया जाए गाय को, गाय को रखने के लिए एक डिपार्टमेंट बनाया जाए।
तो योगी सरकार कर रही है ना सब,
तो योगी गुंडे भी क्या कर रहे हैं इनके? ये तो भी ये कौन है? सरकारी अफसर है क्या? कोई सरकारी अफसर है?
गौ गौरक्षक हैं।
सरकारी अफसर है। मैं सरकार की बात कर रहा हूँ, घुमाओ मत पत्रकार। मैं सरकारी, अच्छा ये बताओ, ये लोग आए कुछ भी कर देंगे, किसी को मार देंगे। वही तो मैंने कहा ना, कल को मैं अगर दिल्ली से मुझे कोई गाय या भैंस पसंद आ गई, दो गाय बढ़िया, अब मैं उसको अपने घर ले जाऊँ तो यूपी, तो ट्रक में ही तो लाद के लेके जाऊँगा, सर पे तो लेके नहीं जाऊँगा अपने, बताओ सर पे लेके जाऊँगा?
अच्छा, यूपी,
बेशर्मो नहीं ले जाऊँगा ना। तो अगर बीच में मुझे कोई लिंचिंग कर दे, वैसे मुझे अरमान खान कहते हैं, वसीम रिजवी इनको हिंदू दिखता है, हम मुसलमान दिखते हैं। कितनी बार गाय चेक कर लो आके, नहीं मानते, तो हमारी तो हत्या हो जाएगी।
तो आप गाय किस लिए ले जाएंगे?
पालने के लिए और काटने के लिए जाएंगे क्या? भाई दूध देती है गाय, उसका लोगों का व्यापार चलता है।
लेकिन आप मानेंगे ना कि गौ गौ का कत्ल होता है, चाहे केरला की तरफ बात कर ले कहीं भी।
तो, तो मेघालय के तो प्रदेश अध्यक्ष ने खुद ही कह दिया कि हम गाय खाते हैं, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा,
अच्छा,
खुद ही कहा कि हम गाय खाते हैं। गाय मं, गाय मंत्री अमित शाह का बयान है कि हम गौ तस्करी नहीं रोक सकते, जब कभी हमको गिरफ्तार करेंगे हम सिवा दिखा देंगे सबूत।
तो उधर भी बंद होना चाहिए ना फिर।
देखिए आजकल कितना डर गई सरकार कि किसी भी नेता को कभी भी बंद कर देती है। जो से कत्ल हो जाता है उस पर कार्रवाई नहीं होती। मुनि महाराज पे कार्रवाई कब होगी? मुसलमान ने कत्ल करने की जो बात कहा, ऐसे लोगों को खुला छोड़ देते हैं वो आप।
तो आप rajasthan जाएंगे क्या सर महंत जी?
उम्मीद है कि जाऊंगा, बाकी महाकाल की मर्जी।
क्या करेंगे जाके, किनसे मिलेंगे?
पीड़ित परिवार से मिलेंगे भाई, उसका दर्द बांटेंगे, वहाँ पे अनुरोध अनुरोध करेंगे इनकी मदद करिए। हम भी अपने लोगों को, कई लोगों को फ़ोन पे का नंबर दे, दे चुके हैं उनकी कि भाई उनको जानकारी लो और उनको वहाँ भेजो। भाई कोई नंबर तो उन्होंने निकलवाया होगा, कोई आसपास जितने rajasthan के हमारे दोस्त थे उनको हमने कहा कि उनकी मदद करो, और लोग दे भी रहे हैं उनको।
तो मदद पहुंच रही है आपकी तरफ से उन जुनैद को?
देखिए मेरी तरफ से नहीं पहुंच रही है, मैं कुछ नहीं दे पा रहा हूँ, मैं भाई लाचार आदमी।
अच्छा
अगर मैं अगर इतना सक्षम होता तो मैं उस बच्चे को गोद ले लिया होता, दोनों बच्चियों को, और पालता,
अच्छा अच्छा, नासिर जुनैद के बच्चे को।
गोद ले लेता अगर मैं इतना सक्षम होता तो। पर मैं प्रार्थना कर सकता हूँ, मैं प्रार्थना कर सकता हूँ बस कि मुसलमानों से कि आप उसकी बच्चे बच्चे भूखे ना सोएं, और बाकी तो ऊपर वाला है, अल्लाह तो कहा ही गया है कि अल्लाह देगा, सबका दिन लिख के वो भेजता है, सबका खाने पीने की व्यवस्था करके भेजता है, बाकी ऊपर वाला जाने।
तो ये कैसे बंद होगी कि गाय के नाम पे, धर्म के नाम पे, ये कैसे बंद होगी?
जब तक प्रधानमंत्री जब तक प्रधानमंत्री चुप्पी नहीं तोड़ेंगे, कानून नहीं बनाएंगे, लीगल कोई एक्शन नहीं होगा, ऐसे गुंडाई होती रहेगी। इखलाक पहलू का तबरेज और नासिर जुनैद मारे जाते रहेंगे।
बड़ा लंबा लिस्ट गिना दिया आप।
क्यों नहीं मारे गए हैं? नहीं मारे गए हैं? बोले क्या बड़े अरे पत्रकार हो कि मजाक हो या याददाश्त कमजोर हो गई।
नहीं, आपको याद है सब, इसलिए मैं
क्यों नहीं याद रहेगा? हत्याएं भूल जाएंगे हम, हम निर्भया कांड भूल जाएंगे, हम हाथरस और उन्नाव भूल जाएंगे, हम मध्य प्रदेश केस भूल जाएंगे, हम rajasthan को दंगा भूल जाएंगे जहां दुकानें जलाई गई थी। क्या मजाक बना के रखे हो? देश में आग लगा के बैठे हैं ये बेशर्म लोग। जहां पे मोदी जी पच्चीस से अट्ठाईस साल मुख्यमंत्री थे, वो अहमदाबाद भी अव्वल नंबर पे है रेप के मामलों में। बेशर्मो, कुछ तो शर्म करो। अच्छा ये बताओ, टोक्यो, इतने मंत्री टोक्यो गए थे, हमको तो टोक्यो बनाने का वादा बनारस में था, बनारस टोक्यो बन गया। खाली पैसा लूटा गया है और कत्ल किया गया है। तुम समझ नहीं रहे हो राजनीति इनकी।
कि लोग कहते हैं दंगे बंद हो गए हैं bjp की सरकार में, और आप कह रहे हैं कि मुसलमानों को मारा काटा काटा जा रहा है।
अच्छा ये बताओ, rajasthan में क्या हुआ,
कांग्रेस की सरकार है।
बंगाल में क्या हुआ, उत्तराखंड में क्या हुआ, यूपी में क्या हुआ? आप देखिए, हर जगह इन्होंने नफरत फैलाई है। आप मजाक में मत लीजिए। एक इतने मुसलमान काटे गए हैं, इतने मुसलमान, याद है जब एक बार कोई मामला लेके दिल्ली दंगे में उठा था तो नौ नौ ग्यारह साल का बच्चा भी गोली मार दिया गया था, पंद्रह सोलह साल का बच्चा, उसने भी अपनी उसके माँ ने कहा था मेरे बेटे ने शहादत दी है। को इतना मजबूर किया गया पब्लिक को सड़क में आना पड़ रहा है मुसलमान दलित आदिवासी पिछड़ा को।
मुझे समझ में नहीं आ रहा ये महंत जो है, कुछ महंत लोग तो जो हिंदू संगठन है वो तो खड़ा हुआ मोनू मानेसर के समर्थन में महापंचायत कर रहा है, और आप धर्म संसद लगा रहा है, और आप
देखिए देखिए, भगवान श्री राम ने हिरन का शिकार किया था, हिरन राक्षस का रूप में था, ठीक है, हिरन राक्षस के रूप में था। मैं कह रहा हूं आप इस वक्त संविधान में हो, जैसे बागेश्वरम वाले बाबा को अब आप संविधान याद आने लगा जब तो उसका भाई पकड़ गया, तो संविधान जो करना चाहे करे, मेरे ऊपर इल्जाम न लगाया जाए। आप अपने परिवार, आप अपने भाई, अरे क्या चमत्कार है, अपने भाई को संस्कार देना पाया, क्या हिंदू राष्ट्र बनाएगा बेशरम आदमी।
तो आप भी चमत्कारी बाबा हैं क्या?
मतलब अब मैंने जो कहा था वो बात सिद्ध हो गई कि दलित आदिवासी पिछड़ा और मुसलमानों के लिए हिंदू राष्ट्र की कोई जगह नहीं है, क्योंकि उसके भाई ने तमंचा और सिगरेट फूंक के दिखा दिया कि तुम पैर की जूती हो।
आप भी चमत्कार करते हैं क्या बाबा?
देखो हम हमारा हमारी बात सिद्ध हो जाती है। ऐसे बेशर्मों को हम रोज देखते हैं, हम पढ़ते हैं और ज्ञानी हैं, हमें सब पता है कि इनका नस नस में ये कितना लूट रहे हैं।
गौ रक्षक हैं कि नहीं आप?
क्या
आप गौ रक्षक हैं कि नहीं?
भैया ये बताओ, जब जब भूसा महंगा कर दोगे, खरी महंगी कर दोगे, हर चीज़ महंगा कर दोगे, दूध महंगे रेट में बिकेगा, कौन पालना चाहेगा?
गौ को मानते हैं कि नहीं मानते हैं? माता मानते हैं कि नहीं मानते?
आजकल इतनी तुमने फैंसी डेयरी खोल दी, इतना फैंसी डेयरी खोल देते हैं आप लोग कि डेयरियों में दूध चल जा रहा है, पैकेटों में दूध आ रहा है, कौन आदमी पालना चाह रहा है आजकल का?
अच्छा, गाय आप नहीं पालते हैं? हम्म। नहीं, गौ से प्रेम है कि नहीं, हम ये जानना चाहते हैं।
भाई क्यों नहीं प्रेम है? हर एक जानवर से प्रेम है, हर एक जानवर से प्रेम है, हर एक जानवर से जो भी सांस लेता है उससे मुझे क्यों नहीं मानते भाई, क्यों नहीं मानते गाय को माता?
गौ को माता मानते हैं कि नहीं मानते? हम्म। तो गौ तस्करी रुकना चाहिए कि नहीं रुकना चाहिए?
मैं कह रहा हूं गौ तस्करी के जांच करवा लो। सबसे ज्यादा जो पांच बड़ी कंपनियां हैं जो बीफ एक्सपोर्ट करती है, वो किस पार्टी की है और किस किस धर्म की है, तुम जांच करो।
किसकी है? किसकी है? किसकी है?
अरे पत्ते प्यार भी है भाई, जांच करे, मिलियन सब्सक्राइबर हैं।
मुसलमानों का नाम आता है ना इन चीजों में।
नहीं, इनका है, पांचों पंडित हैं, पांचों पंडित हैं, पांचों बड़ी स्पोर्ट कंपनी जो विदेश भेजती है वो पांचों पंडित हैं।
हाँ, अच्छा, गौ तस्करी में। अच्छा, बीफ एक्सपोर्ट। लेकिन मारे काटे तो मुसलमान जाते हैं,
अरे जाओ भैया, शिकायत तो रहे हैं पगलाई पर, वही तो कह रहे पगलपन है इनका, तो, तो तुम पगला गए वैसे वो पगला गए।
तो मुसलमानों को जानबूझ के टारगेट किया जा रहा है क्या?
ये चौबीस का नतीजा आने के लिए है, लेकिन डरिए मत, ना कोई मुसलमान डरेगा, ना हम डरेंगे, ना आदिवासी पिछड़ा डरेगा। ये सरकार जितने लोग कत्ल पे ये सरकार बनी है, ये लाशों की छलनी बना के सीढ़ी बना के चली सरकार है, ये गिरेगी।
किसकी लाशों की?
मुसलमान, दलित, आदिवासी, पिछड़ा जो इनके खिलाफ गया उसकी इन्होंने हत्या कराई है।
ये बड़ा आरोप आप लगा रहे हैं सरकार पे, कुछ भी बोल रहे हैं।
अरे चुप रहिए आप लोग, मजाक बना के रखे हो हमेशा, ले रहे हो, पढ़े लिख के आते हो कि नहीं आते हो? भाई लाशों की छलनी नहीं बनाई गई है।
ये हम तो देखने आए थे कि गौ को लेकर कितना दर्द है आपके अंदर।
मैं अरे दर्द दर्द हमें नासिर जुनैद के लिए भी है। कोई गाय पे हो, जब कोई गाय टकराती है ट्रक से, झपड़ाक से, और तड़पती रहती है रोड पे, कोई उठाता नहीं है, तब भी दर्द होता है। पर क्या ही बोले बेशर्मों को, तब तो ये मर जाते हैं, दारू पी के सो जाते हैं।
गौरक्षक।
और क्या, ये सब कोई आगे देखो रात रात में इनकी रंगीन रंगीन रातें, ये उनके नाम पैसा खाने वाले लोग हैं, बेशरम लोग।
चलिए, तो गौ के लिए प्रेम भी बता रहे हैं कि पूरा प्रेम है, और गौरक्षक को कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि ढोंगी हैं, ये असली गौरक्षक नहीं है।
भाई सरकार के नियंत्रण क्यों नहीं रखती? आप जब आप दोनों पत्रकार हो, सरकार नियंत्रण क्यों नहीं रखती?
चलिए, सरकार को चाहिए कि नियंत्रण रखें इन तमाम मामलों पे, और नासिर जुनैद की घटना की कड़ी निंदा की है और भावुक भी हो गए थे, आंसू भी कहीं ना कहीं टपक गए। तो फिलहाल वीडियो में इतना, मिलता है अगली वीडियो से, बने हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।